दोस्तों, आप भी सरकारी नौकरी करना चाहते हैं लेकिन आपकी एजुकेशन ज़्यादा नहीं है, आपने पाँचवीं कर रखी है या फिर आठवीं पास हैं, तो आप लोगों के लिए यहाँ पर एक मौका है, क्योंकि सरकार ने एक पाँचवीं और आठवीं पास बेरोजगारों के लिए एक योजना निकालने की बात यहाँ पर की है। दोस्तों, मेरा नाम है प्रेम, Devbhoomi Education Point में आप सभी का स्वागत है। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया तो सबसे पहले हमारा चैनल SUBSCRIBE करना और उसके बाद नोटिफिकेशन बेल आइकन प्रेस कर लेना। तो दोस्तों, पाँचवीं और आठवीं पास बेरोजगार युवाओं के लिए रोजगार प्राप्त करने का मौका है। इच्छुक अभ्यर्थी होमगार्ड्स भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो पाँचवीं पास युवाओं के लिए होमगार्ड्स भर्ती का यहाँ पर मौका दिया जा रहा है। दोस्तों, जिला कमांडेंट होमगार्ड्स देहरादून जनपद की ओर से 108 पदों पर भर्ती निकाली गई है। आवेदन पत्र निःशुल्क है। आवेदन करने की अंतिम तिथि 9 अक्टूबर 2021 है। पिछले साल इस पद के लिए निकाले गए समस्त आवेदनों को निरस्त कर दिया गया है। होमगार्ड्स के जिला कमांडेंट डॉक्टर राहुल संचान के अनुसार कार्यालय जिला कमांडेंट होमगार्ड्स देहरादून द्वारा Uttarakhand होमगार्ड और नागरिक सुरक्षा विभाग के अंतर्गत होमगार्ड एवं स्वयं सेवक के 108 पदों पर नियुक्ति निकाली गई है। इच्छुक और संबंधित विकासखंड क्षेत्र के स्थायी निवासी पुरुष या फिर महिला अभ्यर्थी 9 अक्टूबर 2021 को या इससे पहले ऑफलाइन आवेदन कर सकते हैं। शैक्षिक योग्यता पर्वतीय क्षेत्र के लिए कक्षा पाँचवीं और मैदानी क्षेत्र के लिए आठवीं उत्तीर्ण होनी चाहिए। तो अब दोस्तों, यहाँ पर को आपको 108 पद देखने को मिल रहे हैं होमगार्ड के, जिसमें पाँचवीं जो पर्वतीय क्षेत्र से हिली एरिया से जो है उनको पाँचवीं पास और जो मैदानी क्षेत्र से हैं उन लोगों को के लिए आठवीं पास यहाँ पर आवेदन के लिए योग्यता रखी गई है दोस्तों। और दूसरी बात ये बता दूँ, इस समय जो हमारे सीएम हैं, उत्तराखंड के सीएम हैं, उन्होंने एक घोषणा की थी कि जो भी जो है कंपटीशन के फॉर्म आप लोग भरेंगे उसके लिए आपसे फ़ीस नहीं ली जाएगी, तो निःशुल्क आवेदन होंगे। तो उसी सीरीज़ में जो ये पहला आवेदन हो रहा है उत्तराखंड में ये होमगार्ड्स का, तो उसके लिए भी आपसे जो है कोई शुल्क नहीं लिया जाएगा, जो है ये फ्री जो है आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। और दूसरी चीज़ इसमें यह है दोस्तों, जो पिछले साल निकाले गए थे देहरादून कैडर के लिए, तो वहाँ पर उनको रद्द करके ये नई भर्ती है, तो नई नए से इस भर्ती को आप लोग इसके लिए अप्लाई करेंगे। शैक्षिक योग्यता के, के बारे में मैंने आपको बता दिया है। और 1 जुलाई 2021 को आयु की बात करें तो 1 जुलाई 2021 को 18 वर्ष कम से कम आपकी एज होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा इक्यावन वर्ष होनी चाहिए। इक्यावन वर्ष से अधिक आपकी आयु नहीं होनी चाहिए। और ये गणना मैंने आपको बता दिया 1 जुलाई 2021 को होगी। और भर्ती संबंधी आवेदन पत्र का प्रारूप और विस्तृत जानकारी कार्यालय जिला कमांडेंट होमगार्ड देहरादून से आप ले सकते हैं। ठीक है, तो आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर को पाँचवीं और आठवीं पास युवाओं के लिए एक मौका आया है। तो आप अगर इसमें जो नौकरी करना चाहते हैं तो ज़रूर से ये फाइनल डेट होने से पहले आप इस फॉर्म को भर लो। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही है। ये एक इन्फॉर्मेशन थी आप लोगों तक पहुंचानी थी और ये आप लोगों तक हमने पहुंचा दी है। बाकी के वीडियोज़ के लिए हमारे साथ बने रहना और हम मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। धन्यवाद।